और essilor की अगर एक और ब्रांड की बात करूँ तो उसका एक इकोनॉमिकल वर्जन भी आता है जिसको हम लोग elements के नाम से जानते हैं। ये blue cut होता है, blue light से प्रोटेक्शन देता है आपको, और ये एक इंडियन वर्जन है essilor का ही, और इसके प्राइस फ्रेंड्स आपको 1570 से स्टार्ट हो जाते हैं। Hello friends, welcome back to my YouTube channel DrSpect. Hopefully मेरी सारी वीडियोस आप लोगों को बहुत पसंद आ रही हैं और जैसा कि आपके मैसेज मुझे मिलते हैं और जिस हिसाब से आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, मैं बहुत खुश हूं फ्रेंड्स, जो आपका इतना प्यार और सपोर्ट मुझे मिल रहा है। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे दोस्तों ने ये क्वेश्चन पूछे हैं कि ये blue cut या blue filter lenses जो हैं उनके प्राइसेस क्या होते हैं। आज हम बात करते हैं कौन सी इंटरनेशनल ब्रांड्स और कुछ इंडियन ब्रांड्स के बारे में जो इंडियन मार्केट में अवेलेबल हैं और उनके प्राइसेस क्या क्या होते हैं। आपको एक हल्का सा आइडिया दूंगा कि प्राइसेस क्या होते हैं और किस क्वालिटी के lenses होते हैं। आज हम इस टॉपिक में बात करते हैं। इससे पहले मैं अपने सभी दोस्तों को जो नए हैं मेरे चैनल पर उनको कहूँगा प्लीज़ do subscribe, ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोस हैं जो आपकी eyes और specs से रिलेटेड हैं वो जल्दी से जल्दी आपके पास पहुंचें, टाइमली आपके पास पहुंचें और आप उनको अच्छे से देख पाएँ और आप समझ पाएँ कि हमें क्या प्रिकॉशन रखने चाहिए lenses लेते वक्त या पूरा चश्मा खरीदते वक्त। तो फ्रेंड्स आइए बात करते हैं हम कौन कौन सी ब्रांड्स हैं जिनके आज हम blue cut lenses के प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो इसमें हम बात करेंगे, अगर मैं इंटरनेशनल ब्रांड्स की बात करूँ तो Carl Zeiss number one, number two Essilor Crizal, जिसका आ, मतलब कोटिंग crizal के नाम से पॉपुलर है, और इसके बाद हम बात करेंगे निकॉन, और हम फिर बात करेंगे vision rx lab. इसके अलावा हम बात करेंगे शमीर के lenses. कुछ और इंडियन ब्रांड्स हैं उनके बारे में भी आपको आइडिया दूंगा। तो जो इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं उनके प्राइसेस लगभग आपके 2000 के अराउंड से शुरू हो जाते हैं, और अगर मैं बात करूं इंडियन ब्रांड्स की तो लगभग आपके तेरह सौ चौदह सौ रुपये, थर्टीन हंड्रेड फोर्टीन हंड्रेड के अराउंड से शुरू हो जाते हैं। तो अभी हम सबसे पहले बात करते हैं zeiss की। बहुत छोटे छोटे बताऊंगा आपको, एक आइडिया दूंगा अप्रॉक्सीमेट कि इस रेंज से अवेलेबल हैं, तो जो भी आपकी पसंदीदा ब्रांड्स हैं आप उनके बारे में इंक्वायरी कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। I am sure जो आपके बहुत अच्छे नियर बाई ऑप्टिशियंस हैं उन पर वो अवेलेबल होंगी। तो फ्रेंड zeiss के लेंस हमें 2900 से स्टार्ट हो जाते हैं और जिनको हम बोलते हैं ड्यूराविजन blue protect के नाम से ये lenses आते हैं। इसमें कुछ ब्लू गार्ड करके भी lenses आए हैं, वो थोड़े से कॉस्टली हैं, बट मैं आपको स्टार्टिंग प्राइस बता रहा हूँ ट्वेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज़ से zeiss के lenses शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा एक और ब्रांड है दोस्तों synchrony. synchrony जो है वो zeiss, कार्ल zeiss जो है उसी के ग्रुप से आती है और इसको मैं एक तरह से इंडियन वर्जन बोलूँगा। और इसमें आपको hmc blue के नाम से ये lenses अवेलेबल रहते हैं और इनकी स्टार्टिंग प्राइस जो है फोर्टीन हंड्रेड में होती है, चौदह सौ रुपये में होती है। इसके बाद दूसरी ब्रांड हम बात करते हैं निकॉन। निकॉन के प्राइसेस आपके अगर हम बात करें blue cut के, blue filter के साथ तो वो आपके फोर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ से शुरू हो जाते हैं। वो blue filter lenses बनाते हैं और जो आपका प्राइस रेंज लगभग उनचास सौ रुपये से शुरू हो जाता है। अब हम बात करते हैं शमीर ब्रांड की। ये इसराइल की ब्रांड है और इंडिया में अवेलेबल है। अगर मैं शमीर ब्रांड की बात करता हूँ फ्रेंड्स तो इनके lenses आपके सत्रह सौ पचास, seventeen fifty, one seven five zero rupees से शुरू हो जाते हैं। That is blue zero lenses और ये एक तरह से blue cut lenses हैं।
अब हम बात करते हैं जो कि आप लोग वेट कर रहे होंगे crizal essilor. तो crizal एक कोटिंग का नाम है, essilor एक कंपनी का नाम है जो crizal की कोटिंग को मैन्युफैक्चर करती है। इसमें हमारी दो तरह की कोटिंग्स आती हैं, जैसे कि आप लोग जानते होंगे crizal प्रिवेंशिया के नाम से, और अभी हाल ही में एक इकोनॉमिकल कोटिंग को उन्होंने लॉन्च किया है, that is called blue UV capture. तो अगर मैं बात करता हूँ ब्लू यूवी कैप्चर की, तो ये Crizal UV, Crizal sapphire UV, इन दोनों में ही अवेलेबल है, crizal प्रिवेंशिया के साथ भी अवेलेबल है। अगर मैं बात करूँ crizal यूवी की, तो ये बत्तीस सौ नब्बे रुपये से शुरू हो जाती है, थ्री टू नाइन जीरो से फ्रेंड्स ये शुरू हो जाती है। और प्रिवेंशिया जैसा कि आप सब लोग जानते हैं लगभग सैंतालीस सौ नब्बे से शुरू होता है। और essilor की अगर एक और ब्रांड की बात करूँ तो उसका एक इकोनॉमिकल वर्जन भी आता है जिसको हम लोग elements के नाम से जानते हैं। ये blue cut होता है, blue light से प्रोटेक्शन देता है आपको, और ये एक इंडियन वर्जन है essilor का ही, और इसके प्राइस फ्रेंड्स आपको वन फाइव सेवन जीरो से स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये उसका इकोनॉमिकल वर्जन है, ये blue cut है, blue filter नहीं है। इसके अलावा हम दूसरी ब्रांड की बात करते हैं जो एक इंडियन ब्रांड है, that is called Vision R X lab. आप लोगों ने काफ़ी नाम सुना होगा इस लैब का भी। अगर हम बात करते हैं vision rx कंपनी की, तो vision rx कंपनी में आपको बताना चाहता हूँ इंडियन ब्रांड है, बट इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन essilor ही है जो crizal बनाती है। तो इनके lenses भी बहुत अच्छे होते हैं और ये blue cut में अवेलेबल है आपको। तो ये nova थिन मैक्स या nova फिनो के नाम से आते हैं। अगर मैं स्टार्टिंग पॉइंट की बात करूँ तो अगर मैं बात करूँ nova थिन मैक्स सीरीज़ की, ब्लू मैक्स इसमें आपको चौदह सौ बीस रुपये के अराउंड कॉस्ट करता है, वन फोर टू जीरो के अराउंड कॉस्ट करता है। अगर मैं बात करूँ nova फिनो सीरीज़ की, तो ये आपको वन सेवन डबल जीरो के अराउंड कॉस्ट करता है। तो ये आपका that is all blue cut lenses. एक बात और जो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपके साथ शेयर की थी कि blue cut और blue filter, तो देखिए फ्रेंड्स, कोई भी लेंस ऐसा नहीं है जो blue cut हो, because जो भी बेस्ट लेंस है जो blue cut करते हैं वो भी ऑलमोस्ट मैक्सिमम फोर्टी परसेंट तक रेज ही कट कर पाते हैं, उससे ज़्यादा कट नहीं कर पाते, उससे ज़्यादा प्रोटेक्शन नहीं दे पाते हैं। तो मोस्टली हम सारे lenses जिसमें लाइट यूवी रेज पास होती हुई दिखती हैं या नहीं दिखती हैं, जिनको हम बोलते हैं कि रेज पास होती हुई हमें दिख रही है, हमें उसे filter बोलते हैं, और जिनमें रेज पास होती हुई नहीं दिखती है उन्हें हम कट बोल देते हैं। ऐसा नहीं है, हमें चाहे वो कट हो या filter हो, उससे कुछ ना कुछ ब्लू रेज आई के अंदर जाती ही है। ऐसा नहीं है कि वो आपको हंड्रेड परसेंट रेज को ब्लॉक कर देता है। आ, इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो G K B group of companies, Prime और भी बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो blue cut lenses को देती हैं, और इनके प्राइस समवेयर अराउंड चौदह सौ रुपये से शुरू होकर वन फोर डबल जीरो के अराउंड से शुरू होकर लगभग ढाई से तीन हज़ार या उससे ज़्यादा भी जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक मोटा मोटा मैंने आपको आइडिया दिया है blue cut lenses के प्राइसेस के बारे में, बट मैं फिर भी आपसे यही कहूँगा, आप कोई भी ब्रांड लेते हैं ऑथेंटिसिटी सबसे पहले चेक करिए। मैंने ऑथेंटिसिटी के लिए एक वीडियो बनाई हुई है कि आप ऑथेंटिसिटी कैसे चेक करेंगे, वो देखिए, उससे आपको समझ में आएगा कि आपको ऐसी क्या चीज़ें करनी चाहिए या क्या चीज़ें चेक करनी चाहिए डिलीवरी लेने से पहले अपने चश्मे की। ये बहुत ज़रूरी है because normally lenses बहुत कम ऐसे होते हैं जिन पे, जैसे मैं अगर crizal प्रिवेंशिया की बात करूँ कोई फॉग मार्क नहीं आता, उसमें चीटिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इस पर तो मैंने एक स्पेशल वीडियो डाली है because मेरे सामने ही बहुत सारे केसेस आते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अवेयर करना बहुत ज़रूरी है। और बेसिकली मैं यही काम कर रहा हूँ आप लोगों के साथ, और आप लोगों का सपोर्ट भी मुझे बहुत मिल रहा है फ्रेंड्स। ये सपोर्ट अपना बना के रखिए। बहुत जल्दी मिलते हैं अपनी एक नई वीडियो में एक अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपने चश्मे और अपनी आंखों का ध्यान रखिए। नमस्कार।